studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
दोस्तों ये है 2019 जनरल इलेक्शंस के बाद का इलेक्टोरल मैप एंड ये है 1951 में हुए इंडिया के फर्स्ट जनरल इलेक्शंस के बाद का इलेक्टोरल मैप। आप इन दोनों में डिफरेंस साफ देख सकते हैं कि कैसे सिर्फ एक पार्टी से कई पार्टीज आज इंडियन डेमोक्रेसी का हिस्सा बन गई हैं। बट वेट, एक और इलेक्टोरल मैप लेते हैं 2009 के जनरल इलेक्शंस का। अब इन तीनों को कंपेयर करते हैं। फर्स्ट यानी कि 1951 electoral map shows one party system in India. Second यानी कि 2009 electoral map shows multi party system in India. And third यानी कि 2019 general elections electoral map shows the crisis in India's regional parties. आइए साउथ से शुरू करते हैं। आंध्र प्रदेश में तेलुगु देशम पार्टी टूट रही है। दोबारा पावर में आना है तो बीजेपी जैसी बड़ी नेशनल पार्टी के साथ तो आना ही होगा। वही हाल कर्नाटका में लगभग जनता दल सेकुलर का भी है। वो अपने एग्जिस्टेंस को बचाने के लिए एक बार फिर से बीजेपी के साथ है और रिसेंटली इस बारे में Janata Dal secular leader H D Kumaraswamy ने कहा भी है। दोस्तों ईस्ट में बीजू जनता दल जरूर गवर्नमेंट में है, लेकिन जिस तरीके से 2019 के जनरल इलेक्शंस में बीजेपी ने वहां पर 8 सीट्स पर जीत हासिल की, ऐसे में साफ है कि नवीन पटनायक की लीडरशिप तक ही बीजेडी का भविष्य है। वेस्ट बंगाल की बात करें तो यहाँ पर तृणमूल कांग्रेस अभी भी डोमिनेंट प्लेयर है, लेकिन फिर भी 2021 के असेंबली पोल्स में वहां पर बीजेपी ने जिस तरीके से 77 सीट जीती है, ये दीदी के किले में भारी सेंध है। वेस्ट में नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी यानी कि एनसीपी भी आपसी फूट का सामना कर रही है और शिवसेना भी डिवाइड हो गई है। नॉर्थ की बात करें तो यहाँ का हाल और भी बेहाल है। यूपी में 4 बार पावर में रही बहुजन समाज पार्टी अपने अस्तित्व के संकट से जूझ रही है। प्रदेश की समाजवादी पार्टी का भी लगभग यही हाल है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि दोनों पार्टीज 2017 के स्टेट इलेक्शन में अलायंस करने के बाद भी सक्सेसफुल नहीं हुई हैं। बिहार में किसी तरीके से एक दूसरे के ओपोनेंट्स ने मिलकर अपनी सरकार बचाई है, जबकि बीजेपी के सामने यहाँ की भी पार्टीज कमजोर ही नजर आ रही हैं और कभी भी अलायंस टूट सकता है। ऐसे में सवाल ये उठता है कि इंडिया जो अपनी कई languages, religions, ethnicities, cultures and geographical variations के लिए जाना जाता है, वहाँ की रीजनल पार्टीज दम क्यों तोड़ रही हैं और अगर ऐसा है तो उसके पीछे के कारण क्या हैं? स्वागत है आप सभी का स्टडी आईक्यू में। अनुराग पांडे नाम है हमारा और आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक को डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं कि कैसे रीजनल पार्टीज का जन्म हुआ। दोस्तों भारत में रीजनल पार्टीज का ओरिजिन बेसिकली कल्चरल डाइवर्सिटी को प्रिजर्व करने, रीजनल इनइक्वालिटीज को खत्म करने एंड पावर को डिसेंट्रलाइज करने जैसे मुद्दों पर टिका हुआ है। 1967 के बाद जब देश की जनता पर कांग्रेस पार्टी की पकड़ कमजोर हुई, उसके बाद देश में रीजनल पार्टीज ने बहुत तेजी से विकास किया, जैसे साउथ में DMK, एआईएडीएमके और TDP.
नॉर्दर्न स्टेट्स जो आज़ादी से पहले ही पॉलिटिकली काफ़ी एक्टिव थे, उनमें पंजाब में शिरोमणि अकाली दल एक सिग्निफिकेंट रीजनल पार्टी के रूप में उभरी, जो देश की सबसे पुरानी रीजनल पार्टी है। जम्मू कश्मीर की नेशनल कॉन्फ्रेंस भी इसी लिस्ट में है, जो आगे स्टेट की ऑटोनॉमी के लिए लड़ने वाली रीजनल पार्टी के रूप में जानी गई। इसके अलावा स्टेटहुड भी रीजनल पार्टीज की ओरिजिन का एक बड़ा फैक्टर था, जिसके एग्जाम्पल के रूप में हम तेलंगाना राष्ट्र समिति को ले सकते हैं। साथ ही आइडेंटिटी के लिए फाइट करने वाली रीजनल पार्टी में शिवसेना एंड कई रीजनल पार्टीज का जन्म अपने स्टेट के लोगों के डेवलपमेंट के लिए हुआ है, जिसके दायरे में लगभग देश की सभी रीजनल पार्टियां आ जाती हैं। देखा जाए तो इस तरीके से लगभग दो दशक में अनगिनत नई पार्टीज ने जन्म लिया और चुनाव लड़ा और रीजनल पार्टीज ने पहली बार 1989 के लोकसभा चुनाव में नेशनल फ्रंट के साथ मिलकर सरकार बनाई, जिसमें DMK, TDP, Asom Gana Parishad and Congress socialist जैसी रीजनल पार्टी शामिल थी। दोस्तों 1989 के चुनाव में स्टेट लेवल पार्टीज की सक्सेस तो बहुत सिग्निफिकेंट नहीं थी, लेकिन इस चुनाव में रीजनल पार्टीज का 27.1% का वोट शेयर एक तरीके से रीजनल पार्टीज का नेशनल पॉलिटिक्स में राइज था। धीरे धीरे आगे बड़ी नेशनल पार्टीज की चुनावी जीत का मार्जिन भी हर चुनाव में कम होता गया। ऐसे समय में अकेले किसी भी पार्टी का चुनाव जीत पाना तकरीबन असंभव हो गया था और देश में कोलिशन गवर्नमेंट की शुरुआत हो चुकी थी। आइए इलेक्शन कमीशन के द्वारा जारी किए गए इस ग्राफ से समझते हैं कि उस टाइम की परिस्थिति कैसी थी। दोस्तों, ग्राफ साफ दिखाता है कि रीजनल पार्टीज का वोट शेयर 1980 से 2009 के बीच बढ़ा ही है। साथ ही साथ 1984 के मुकाबले 2009 में रीजनल पार्टीज की सीटें दोगुनी हो गई थी और ये साफ दर्शाता है कि नेशनल पार्टीज पहले के मुकाबले किस हद तक कमजोर पड़ रही थी। दोस्तों, वीडियो को कंटिन्यू करें उससे पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। दरअसल आईएएस की तैयारी को अब और भी अफोर्डेबल एंड कॉम्प्रिहेंसिव बनाने के लिए स्टडी आईक्यू आपके लिए लाया है P two I, that means prelims to interview programme 2024। दोस्तों, इसके जरिए आप प्रीलिम्स, मेंस एंड इंटरव्यू यानी upsc एग्जाम के तीनों स्टेज की तैयारी एक साथ कर सकते हैं। upsc सिलेबस को कंसीडर करते हुए इस बैच में आपको लाइव क्लासेस के through basic to advance cover कराया जाएगा। साथ ही mentorship, test series, crash course, notes और बुक्स, ये सब कुछ भी आपको इस बैच में मिल रहा है। C I S live prelims to interview 2024 batch को अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं और आप अनुराग लाइव कूपन कोड का इस्तेमाल करते हैं तो इस बैच की टोटल फीस 45,000 की बजाय आप इसे 29,999 का अवेल कर सकते हैं। इस बैच से रिलेटेड अधिक जानकारी के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए कोर्स से रिलेटेड पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह भी है कि ये वही टाइम था जब देश में तीन नए राज्यों की स्थापना हुई थी। ऐसे में हम लोग ये समझ सकते हैं कि उस टाइम पर क्षेत्रीय महत्वाकांक्षा काफी प्रबल थी और इन्हीं परिस्थितियों में देश की बड़ी नेशनल पार्टीज ने भी इन रीजनल पार्टीज के साथ गठबंधन बनाए और बीजेपी के नेतृत्व में 1998 में एनडीए बना और इस अलायंस ने 1999 का चुनाव भी जीता। दोस्तों, इसके जवाब में सत्ता से दूर हुई कांग्रेस ने 2004 के चुनाव के वक्त रीजनल पार्टीज के साथ मिलकर यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस यानी कि यूपीए बनाया और 2004 के चुनाव में जीत हासिल की।
जैसा कि हमने शुरुआत में देखा कि आज रीजनल पार्टीज अपने स्टेट में स्ट्रगल कर रही हैं, या तो वो नेशनल पार्टी के साथ आकर सरकार बना रही हैं या रीजनल पार्टीज खुद किसी नेशनल पार्टी के साथ अलायंस में आकर अपनी गवर्नमेंट को फॉर्म कर पा रही हैं। वहीं अगर नेशनल या फिर सेंट्रल पॉलिटिक्स की बात करें तो रिसेंट पार्लियामेंट्री इलेक्शंस के डेटा हमें ये बताते हैं कि रीजनल पार्टीज के सीट शेयर में लगातार डिक्लाइन देखा जा रहा है। देखा जाए तो 2004 के इलेक्शन में जहां रीजनल पार्टीज का 47.9 परसेंट सीट्स पर कब्जा था, वहीं 2014 के इलेक्शन में ये 40 परसेंट तक सिमट गया है। सीट्स के अलावा इन पार्टीज के वोट शेयर में भी कमी आई है। दोस्तों 2009 में जहां रीजनल पार्टीज का वोट शेयर 52.6 परसेंट के साथ हाईएस्ट था, वहीं 2014 में घटकर 48.6 परसेंट हुआ, जो लगभग 1998 और 1999 के जैसा था। इसके बाद 2019 के इलेक्शंस के बाद स्थिति और खराब हुई, जब रीजनल पार्टीज का वोट शेयर 43.2 परसेंट दर्ज किया गया। ऐसे में हम ये कह सकते हैं कि रीजनल पार्टीज की स्थिति कमजोरी होती जा रही है। आइए अब इसके पीछे के कारणों को भी समझ लेते हैं। दोस्तों अगर रीजनल पार्टीज के डिक्लाइन के कारणों को एनालाइज करें तो सबसे पहले तो हमें इन पार्टीज के फीचर्स में प्रॉब्लम्स नजर आ जाएंगी। अक्सर ये देखा गया कि इन पार्टीज में एक सेंट्रल लीडर होता है जिसके हाथ में मेन पार्टी का पूरा कंट्रोल होता है। देखा जाए तो ऐसे लीडर्स के फैसलों पर कोई भी सवाल नहीं उठाए जाते। साथ ही उनके नज़दीक के लोग, जैसे कि उनके विश्वास पात्र और उनके फैमिली मेंबर्स की हैसियत पार्टी में काफ़ी ज़्यादा होती है और ये उन पार्टियों के साथ भी देखा गया है जो किसी आइडियोलॉजी को लेकर के स्थापित की गई थी। हम इसके एक बड़े एग्जाम्पल के रूप में सुश्री मायावती और उनकी बहुजन समाज पार्टी को देख सकते हैं। दरअसल उन्हें इस पार्टी की कमान उनकी काबिलियत को देखते हुए दी गई थी, लेकिन अब अगली पीढ़ी का नेतृत्व करने में सबसे आगे उनके रिश्तेदारों का ही नाम आता है। समय के साथ साथ BSP भी मात्र एक परिवार की पार्टी बन के रह गई है और इसी कारण से ऐसी पार्टियों की जीवन रेखा भी उनके लीडर्स के साथ ही जुड़ी होती है। देखा जाए तो ऐसे लीडर्स के रिटायरमेंट या फिर डेथ के बाद ही पार्टी क्राइसिस में चली जाती है। ऐसा कई बार देखा गया है कि पार्टी में उत्तराधिकार को लेकर के लड़ाई छिड़ जाती है और इसके एक अच्छे एग्जाम्पल के रूप में हम ए आई ए DMK को ले सकते हैं, जब जे जयललिता के निधन के बाद उनकी पार्टी में दो फाड़ हो गए और हर पक्ष उनकी लेगेसी का उत्तराधिकारी खुद को बताने की कोशिश में दिखाई दिया। दोस्तों कुछ ऐसा ही हाल ही में समाजवादी पार्टी के साथ भी होते दिखा और अभी ये एनसीपी के साथ भी हो रहा है। देखा जाए तो शिवसेना में यह बहुत ही पहले हो चुका था, जिसका नतीजा था एक और लीडर ड्रिवन पार्टी यानी कि महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना का जन्म। रीजनल पार्टीज के इन सब के अलावा दो मेन फैक्टर्स होते हैं, जिनमें पहला है एक ऐसा लीडर जिसकी उस रीजन में मास फॉलोइंग हो और दूसरा रीजन की रिप्रेस्ड डिमांड्स जिन्हें उठाकर ये पार्टीज पावर में आती हैं। अब होता यह है कि एक समय के बाद ये डिमांड्स पूरी हो जाती हैं, जिससे लीडर्स की मास फॉलोइंग भी डिक्लाइन हो जाती है और फिर पार्टी का सपोर्ट बेस भी कमजोर होता जाता है, क्योंकि अब ना तो उनके पास कैरिस्मेटिक लीडर बचता है और ना ही मुद्दे। वहीं सबसे बड़ा चैलेंज जो रीजनल पार्टीज के सामने आता है वो है नेशनल इश्यूज पर ओपिनियन रखने का, खासकर जहां ये नेशनल इशू रीजनल एस्पिरेशंस के साथ कॉन्फ्लिक्ट में नजर आते हों। और ऐसा इसलिए है क्योंकि भारत के हर प्रांत के लोग अपने क्षेत्र के बारे में जितना चिंतित हैं, उतना ही वो पूरे देश के बारे में भी सोचते हैं।
ऐसे में वो कभी नहीं चाहेंगे कि उनकी रीजनल एस्पिरेशंस को पूरा करने के लिए कोई पार्टी नेशनल इंटरेस्ट के खिलाफ जाए। लेकिन यहाँ पर रीजनल पार्टीज को डायलेमा फेस करना पड़ता है कि वो अपने अस्तित्व और पहचान वाले रीजनल मुद्दों के साथ खड़े हों या फिर नेशनल इंटरेस्ट के लिए उनको सेक्रीफाइस करें, और ऐसे मुद्दों पर नेशनल पार्टीज को आइडियोलॉजिकल गेन मिल जाता है। दोस्तों, इसका प्रमुख उदाहरण है जम्मू कश्मीर की पीडीपी और नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टीज, जो आर्टिकल 370 के मुद्दे पर नेशनलिस्ट एस्पिरेशंस के अपोजिट दिखी, और इसी बीच जम्मू और लद्दाख रीजन में बीजेपी जैसी नेशनल पार्टी ने अपनी एक्सेप्टेंस को बढ़ते देखा। साथ ही कई बार पार्टी लीडर्स की सत्ता की लालच भी इन पार्टीज की पोल को खोल देती है, क्योंकि जहां पर एक और ये बात आइडियोलॉजी की करते हैं, वहीं सत्ता पाने के लिए अपोजिट आइडियोलॉजी वाली पार्टी से अलायंस हो या फिर दल बदलने की बात, ये किसी भी चीज से परहेज नहीं करते। ऐसे में जनता धीरे धीरे इनको नकारना शुरू कर देती है। और अभी एनसीपी के अजीत पवार और उनके दल बदल की खबरों को हमने एक बार नहीं बल्कि दो बार देख लिया है। दोस्तों, कई बार रीजनल पार्टी सेंसिटिव और नेशनलिस्ट इश्यूज पर अपने क्लियर व्यूज देने से बचती नजर आती हैं, या फिर ऐसा भी देखा गया है कि कॉन्फ्लिक्टिंग ओपिनियन शेयर कर देती हैं। जैसे कि एनआरसी के मामले में हमने देखा कि पार्टियों के स्टैंड जगह और समय के अनुसार बदल रहे थे। असम में जहां कुछ पार्टियां एनआरसी का समर्थन कर रही थी, वहीं इंडिया लेवल पर यही पार्टियां एनआरसी के खिलाफ थीं। दोस्तों, आज का वोटर कास्ट, सब कास्ट और रीजन्स आदि से ऊपर उठकर देश की ओवरऑल डेवलपमेंट सिक्योरिटी के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय संबंधों और इंडिया की इमेज के बारे में भी सोचता है, और इन परिस्थितियों में नेशनल पार्टीज के पास एज होता है और रीजनल पार्टीज संघर्ष करती हुई नजर आती हैं। साथ ही रीजनल पार्टीज और नेशनल पार्टीज के बीच एक बड़ा डिफरेंस फंड साइज का भी है। आज के टाइम में लगभग हर साल ही देश में कहीं ना कहीं पर इलेक्शंस होते हैं और इनमें पार्टिसिपेशन के लिए ह्यूज फंड्स का होना नेशनल पार्टीज को रीजनल पार्टीज पर सिग्निफिकेंट एज दे देता है। दोस्तों, इस तरीके से जहां एक समय पर कांग्रेस जैसी एक बड़ी और मजबूत राष्ट्रीय पार्टी के कमजोर होने पर रीजनल पार्टीज का राइज हुआ, वहीं आज जब एक और बड़ी नेशनल पार्टी बीजेपी का उदय हो रहा है तो फिर से इन पार्टियों के सामने नए सवाल भी आ रहे हैं। रीजनल पार्टीज ने नेशनल लेवल पॉलिटिक्स में अहम रोल जरूर अदा किया है, हालांकि कोalition पॉलिटिक्स के पीक पर किंग मेकर की भूमिका तक ही ज्यादा लिमिट रहा है। और आज जब फिर से मेजॉरिटी गवर्नमेंट का दौर नजर आ रहा है तो क्या हम ये कह सकते हैं कि इन रीजनल पार्टीज का समय अब खत्म हो चुका है? दोस्तों, टाइम लगभग सभी रीजनल पार्टीज के लिए थोड़ा मुश्किल भरा है। ओडिशा की बीजेडी और आंध्र प्रदेश की YSR कांग्रेस जैसे गिने चुने एक्सेप्शंस को अगर छोड़ दिया जाए तो कोई भी क्षेत्रीय पार्टी अपने रीजन में खुद से सरकार बनाती नहीं दिखती है। ऐसे में यह सवाल उठना जायज़ है कि क्या ये रीजनल पार्टीज का अंतिम दौर है? देखिए, इसका सही जवाब तो आने वाला टाइम ही बताएगा, लेकिन पिछले सत्तर सालों के एवोल्यूशन को देखकर हम कुछ कंक्लूजन पर तो पहुंच ही सकते हैं। जैसे रीजनल पार्टीज का जन्म सत्ता के गलियारों से दूर हो चुकी पब्लिक की डिमांड को फुलफिल करने के लिए हुआ था और इस रोल को इन रीजनल पार्टीज ने बहुत ही अच्छे तरीके से निभाया भी है, जिसकी वजह से ये आज भी एग्जिस्ट करती हैं। दरअसल इतने बड़े देश में सभी लोगों की महत्वाकांक्षाओं का पूरा हो पाना एक असंभव कीर्तिमान है। ऐसे में इनकी जरूरत तो हमेशा ही रहेगी, लेकिन इसके साथ ही हम ये भी देख पा रहे हैं कि इफेक्टिव होने के लिए इन पार्टियों के नेता कास्ट, रीजनल बाउंड्रीज, रिलीजन।
और राजनीतिक पक्षपात से उबर कर बाहर आएं और एक नेशनलिस्ट आउटलुक रखें। इससे न सिर्फ उनके रीजन का विकास होगा बल्कि एक मजबूत भारत की नींव में भी उनका योगदान माना जाएगा। देखा जाए तो ये कैरिस्मेटिक लीडर्स अगर अपने परिवार तक ही सत्ता का लाभ न पहुंचाकर एक सिस्टम बना सकें जो कि इफेक्टिव डिसीजन मेकिंग की न सिर्फ इमेज बनाए बल्कि इसे साकार करे, तो भी उन्हें इसका लाभ मिलेगा और उनकी पब्लिक के साथ भी न्याय होगा। साथ इन पार्टीज के लीडर्स को फ्यूचर लीडर्स भी तैयार करने होंगे जिससे कि उनका कद बढ़ेगा। लेकिन दोस्तों, दुर्भाग्य यह है कि ऐसी सिचुएशन हमें किसी भी रीजनल पार्टी में बनती हुई नजर नहीं आती। हो सकता है समय के साथ छोटी रीजनल पार्टीज का विलय किसी नेशनल पार्टी में हो जाए या फिर एक नई रीजनल पार्टी पिछले वाली की जगह ले ले। फिलहाल इस टाइम सभी रीजनल पार्टीज ने मिलकर इंडिया कोalition को स्टैब्लिश किया है। देखा जाए तो उनकी ओर से ये आखिरी कोशिश जैसी दिख रही है जिसे वो अपने राजनीतिक कद को वापस पाना चाहते हैं। और इस इंडिया कोalition में सभी पार्टियां अपने एग्जिस्टेंस को बचाए रखने के लिए एक साथ आती हुई नजर आ रही हैं। इनके बीच कोई भी आइडियोलॉजिकल कॉमन ग्राउंड नहीं दिखता है। जैसे पंजाब और गुजरात में आमने सामने खड़ी कांग्रेस और आप पार्टियां जब नेशनल लेवल पर साथ आईं तो लोगों ने सवाल पूछने शुरू कर दिए। दोस्तों, इस एनालिसिस के बेसिस पर हम ये कह सकते हैं कि आखिरी के टू इलेक्शंस में रीजनल पार्टीज के रोल में एक बड़ा शिफ्ट देखा गया है। नेशनल लेवल पर वन पार्टी डोमिनेंस के उभरने के साथ ही नेशनल गवर्नमेंट पर इनकी पकड़ कमजोर हुई है। हालांकि इनडेप्थ एनालिसिस ये भी शो करता है कि सभी रीजनल पार्टीज की हालत एक जैसी नहीं है। अभी भी कुछ पार्टीज स्ट्रॉन्ग पोजीशन में है, लेकिन इसमें कोई भी शक नहीं है कि इनका ओवरऑल इम्पैक्ट घटा है। लेकिन इन सब के अलावा ये बात भी तय है कि भारत में रीजनल पार्टीज खत्म नहीं होने जा रही हैं, बस उनके रूप में थोड़ा परिवर्तन जरूर दिखाई दे रहा है। भारत में सेंटर स्टेट रिलेशंस को शेप करने में रीजनल पार्टीज का रोल काफी अहम रहा है। भारत जैसे मल्टी एथनिक, मल्टी रिलीजियस और मल्टी लिंग्विस्टिक सोसाइटी में रीजनल पार्टीज ही डेमोक्रेटिक स्पिरिट को रिप्रेजेंट करती हैं और इसी स्पिरिट की ग्रोथ के लिए इनका सिनर्जी में ग्रो होना ज़रूरी भी हो जाता है। वैसे दोस्तों, आपके इस मुद्दे पर राय क्या है, हमें इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।